आपको पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है अगर आपको ये पता है गाइस तो बाजी आपके हाथ में है। इसका मतलब ये है कि आप लोग कोई भी एग्ज़ाम, कोई भी एग्ज़ाम आराम से क्लियर कर सकते हो। तो आज मैं इसी बारे में आप लोगों को बताने वाली हूँ कि कैसे मैंने या कैसे और बच्चे जो लोग अटेम्प्ट करते हैं अच्छे से, या उनकी कुछ एक टेक्निक होती है इस तरीके से अटेम्प्ट करेंगे तो आपके अटेम्प्ट भी बहुत अच्छे जाते हैं, स्कोर भी आप लोग बहुत अच्छा कर लेते हो और अपना एग्ज़ाम भी क्लियर कर लेते हो। तो ये वीडियो होने वाला है SBI clerk prelims का, जो आप लोगों का एग्जाम देखने के लिए मिलने वाला है दो से तीन दिन में, कि आपको उसको अटेम्प्ट कैसे करना है। ये इस टाइम के लिए मुझे बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लग रहा है गाइज, आप लोगों को पता होना चाहिए। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं या जो भी बच्चे इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबको मैं ये बताना चाहती हूँ कि आप लोग अगर इस तरीके से पेपर अटेम्प्ट करोगे तो 80 टू 85 प्लस मार्क्स आपके आराम से आएंगे, बिल्कुल आराम से आएंगे। इसलिए वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगी कि स्किप मत करना, बहुत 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 इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है और बहुत ही हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। आप लोग खुद आके मुझसे बोलेंगे कि यस मैम, जैसा आपने बताया उस तरीके से हम लोग पेपर करके आए हैं और हम लोगों के प्रीवियस पेपर से रिलेटेड या हम लोग जो मॉक में दे रहे थे उससे रिलेटेड हमने देखा, जब कंपेयर किया तो हम लोगों का रियल एग्जाम में अच्छा अटेम्प्ट हो चुका हैगा। चलिए स्टार्ट करते हैं गाइज वीडियो को। उससे पहले मैं आप लोगों से बोल दूं कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मैं जो भी आप लोगों के लिए videos लेके आती हूँ जो कि आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं, उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो आप सबसे मैं बोलना चाहूँगी, आपका है SBI clerk का एग्ज़ाम, ठीक है। अब उसमें आपको पेपर को अटेम्प्ट क्या करना है, आपको कैसे करना है, इस पे हम बात करने वाले हैं गाइस। सबसे पहली चीज़, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको पता होनी चाहिए वो क्या है कि आपको पेपर में क्या करना है और क्या छोड़ देना है। जिस दिन हमारे अंदर ये गट्स आ गए ना कि हमें छोड़ना पता होना चाहिए कि किसको हमें स्किप करना है, किस क्वेश्चन को हमें नहीं छूना है, अगर ये हमें पता चल गया तो आप एक तरीके से आधी से ज़्यादा चीज़ें समझ चुके हो, तो आपका लेवल वो आ चुका है कि हाँ आपका एग्ज़ाम क्लियर हो जाएगा। कभी भी ना सब एक जो मैं आपको पॉइंट्स बता रही हूँ, इन पॉइंट्स पे हमेशा ध्यान देना कि एक तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि क्या करना है क्या छोड़ना है। दूसरी बात जो आपको पता होनी चाहिए, कभी भी जिद्दी मत बनना, किसी क्वेश्चन को लेके अड़ मत जाना कि यार हम लोग मॉक में लगाते हैं तो ये हो जाता है, यहाँ पे नहीं हो रहा है तो नहीं दो बार कर रहे हैं तीन बार कर रहे हैं। कभी कभी ऐसा तक लगता है कि नाइन्टी परसेंट डन हो चुका है, हमारा हो जाएगा। लेकिन गाइज आप ये याद रखिए कि ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स ही हैं आपके पास इस सेक्शन के लिए। अगर आप उसी क्वेश्चन पे सारा टाइम दे दोगे तो हो सकता है कि चार पांच नंबर आप जो ला सकते थे वो नहीं ला पाए। किस लिए? क्योंकि आप जिद्दी बन गए, वहां जिद हो गई आपके अंदर कि नहीं यार हम कर लेंगे। तो दूसरी चीज ये याद रखनी है आपको। चलिए आपको मैं बताऊं कि पेपर जो आपका खुलेगा, सबसे पहले जो आपके पास आपकी स्क्रीन पे आएगा, सबसे पहला जो पोर्शन होने वाला है जो अभी तक मैंने देखा है वो रहता है English का। English की स्ट्रेटेजी क्या होगी कि आप लोग ऐसा अटेम्प्ट कर पाओ कि ओवरऑल आपके 85 प्लस मार्क्स आ जाए। तो स्टार्ट करते हैं गाइज, English आपको कैसे करना है।
English में सबसे पहले मैंने आप लोगों को यही बोलना है कि जिस पोर्शन, जो भी आपका ऐसा एरिया है, जो भी आपका ऐसा पोर्शन है जिस पर आपकी पकड़ बहुत अच्छी है, आप उससे स्टार्ट कीजिएगा। जनरली क्या होता है कि जब English का पेपर आता है ना, तो सबसे पहले आप लोगों को पैसेज देखने के लिए मिलता है, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देखने के लिए मिल जाता है या क्लोज टेस्ट देखने के लिए मिल जाता है। मोस्ट ऑफ टाइम आपको मिलेगा रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन देखने के लिए। मेरी स्ट्रेटेजी आप लोगों के साथ अगर शेयर करूं तो गाइस, पेपर देते देते, मॉक लगाते लगाते इतनी हैबिट हो चुकी थी कि अगर मेरे पास सबसे पहले रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन खुला है ना, तो वो मेरे लिए एक तरीके से अच्छा पॉइंट हो जाता था कि मेरी इस पर पकड़ है, मैं आराम से कर लूंगी। तो सबसे पहले मैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की बात ही कर लेती हूँ कि उसको आपको अटेम्प्ट कैसे करना है। आप हमेशा बोल रहे हो कि मैम एक प्लीज़ सेपरेट वीडियो बना दीजिए रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का, पैराजम्बल्स का, जिससे हम लोग को आइडिया लगे कि अटेम्प्ट कैसे करना है। तो गाइज इसमें मैं आप लोगों को बताती हूँ कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन अगर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है तो आपका सबसे पहला काम क्या होगा। अगर आप लोगों की पकड़ अच्छी है तो एक तो आप पहले उसे करोगे। जनरली मैं क्या करती थी कि सबसे पहले ना मैंने फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ना होता था, सिर्फ फर्स्ट, पूरा का पूरा नहीं, पहला पैराग्राफ मैंने पढ़ा, एक तरीके से आइडिया लग गया कि ये इकोनॉमी बेस्ड है, स्टोरी बेस्ड है, फाइनेंस फाइनेंस बेस्ड है, किस तरीके का ये पैराग्राफ आया है आज के एग्जाम में। पढ़ लिया, छोड़ दिया, उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि आपकी आप डेली एडिटोरियल पढ़ रहे हो, डेली न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो, जैसा कि मैं अपनी to do list में आप लोगों को डेली बोल रही हूँ, तो आप लोगों को उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा because आपका रीडिंग स्किल्स वैसे भी बहुत अच्छा हो चुका होगा। ठीक है, पढ़ा, उसके बाद से हम चले गए क्वेश्चंस पर। क्वेश्चंस पढ़ लिए हमने। अब क्वेश्चंस में से भी आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि कौन से करने हैं, कौन से छोड़ने हैं। लाइक मैं अपनी बात करूँ तो गाइस एक आता था कि इसमें आपका ट्रू कौन सा होता है पूरा पैराग्राफ में, और एक आपसे पूछ लेता है फॉल्स कौन सा होता है, या एक आ जाता है all of these none of these वाला, या इस टाइप से मिलने मिल जाएगा कि ए और बी ट्रू है, बी और सी है, ए और सी है। इसको मैं स्किप कर देती थी क्योंकि ये टाइम कंज्यूम करते हैं, टाइम ही हमसे मांगते हैं और हमारे पास टाइम नहीं है। इसको हम देखेंगे, ऐसी बात नहीं कि नहीं देखेंगे, लेकिन अगर हमें लगता है कि पूरा पेपर हमारा हो चुका है फिर हम लोग जाके देखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम क्या देखेंगे, हम देखेंगे मान लीजिए कोई आपका डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया है। क्वेश्चन आपका डायरेक्ट का मीन्स होता है कि आपके कुछ ऐसे वर्ड्स आ गए जो आपके पैसेज में लिखे हुए हैं, वो डायरेक्ट आपको दिख गए पढ़ते पढ़ते कि हाँ ये लिखा हुआ है, इसका मतलब हमें डायरेक्ट आंसर मिल जाएगा। कोई ऐसा ईयर आ गया, कोई ऐसी स्कीम पर बात कर ली, कुछ ऐसा अगर आ जाता है तो आपका पता चल गया कि यार ये क्वेश्चन हमसे हो जाएगा अगर हम लोग थोड़ा सा पैसेज पे ध्यान दे देंगे। आपने उस क्वेश्चन को करना है। आपने दूसरा जो अप्रोच होना चाहिए वो होना चाहिए, आप लोग जाओगे वॉकेब पर। साइनो एंटो आपसे तीन से चार पूछ लेता है गाइस, और साइनो एंटो पर आपकी पकड़ अब तक हो चुकी होगी क्योंकि मैंने अपनी ऑलरेडी to do list में बहुत बार आपसे बोलती हूँ कि वॉकेब लिखिए न्यूज़पेपर से और उसका रिवीजन करने का भी टाइम देती हूँ। तो आपको एक काम ये करना है। तो अगर आप लोग इस तरीके से जाते हैं, इस तरीके से करते हैं, तो आपने क्वेश्चंस पढ़ लिए हैं, आपको कहीं ना कहीं दिमाग में आइडिया लग चुका है क्योंकि आप एक पैराग्राफ भी पढ़ चुके हो। उसके बाद से आप जाओ रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पे।
उसको आप रीड कर लो, क्योंकि आप की पॉइंट्स पढ़ चुके हैं कि इस वाले क्वेश्चन का की पॉइंट एक स्कीम था, एक ईयर था, कुछ ऐसा वर्ड था, आपने वहां देखा, आपको लगा कि इस टाइप से ही पूछा है और ये आपका आंसर होगा, तो गाइस डायरेक्ट आपको आंसर मिल जाता है। तो फर्स्ट अप्रोच आपकी ये हुई, सेकंड अप्रोच हो गई आपकी वोकैब पर। वोकैब भी आपसे इजीली हो जाएगी। और उसके बाद अगर आप लोगों को करने हैं ट्रू और फॉल्स वाले, तो एक या दो क्वेश्चन उसके आते हैं। तो गाइस जब तक आप लोग ना पूरा पैसेज, जब आप बाकी क्वेश्चन कर रहे होगे तो पूरा पैसेज ऑलरेडी पढ़ चुके होगे, तो एक बार आपका काम क्या रहेगा कि सरसरी निगाहों से आप फटाफट ट्रू या फॉल्स वाला देखो। हो सकता है कि आपको समझ में आ जाए, हो सकता है कि स्टोरी बेस्ड आया हो, आपकी स्टोरी ऐसी हुई हो कि वो आपको चीज समझ में आ जाए। तो आपका काम उस समय क्या रहेगा, ये ध्यान से सुनिए। आपका काम रहेगा कि आप उस क्वेश्चन को लगाओ। जब लगाओ, जब अगर आप 90% श्योर हो तो। ये आप लोग रिस्क पे लगाओगे। अगर आप 90% श्योर नहीं है, अगर थोड़ा सा आपको लगता है कि नहीं यार नहीं भी हो सकता है, मत लगाना, क्योंकि गाइज एक्यूरेसी मैटर करती है। मान लो आप 30 आउट ऑफ 30 कर आए, लेकिन एक्यूरेसी नहीं है, आपके आ रहे हैं 10-12 नंबर ना, तो कुछ नहीं होने जा रहा है। आपने भले ही 15 क्वेश्चन किए हों, लेकिन एक्यूरेसी ऐसी है कि एक ही याद गलत हो तो आपका फिर भी हो सकता है। इस बात का हमेशा ध्यान रखना, हमेशा ध्यान रखना। एग्जाम दे के आके आप मुझे बताओगे भी कि एक्यूरेसी पे भी आपने काम किया था कि नहीं किया था, ठीक है। तो फर्स्ट काम तो आपका ये हो गया कि आपको आरसी ऐसे अटेम्प्ट करना है। सेकंड अगर मैं बात कर लूंगा इस, तो सेकंड काम आपका क्या रहने वाला है, आप देखते होगे वर्ड स्वैप के क्वेश्चन जब आप लोग लगाते होगे मॉक टेस्ट। English की इससे बेहतर स्ट्रेटेजी मुझे नहीं लगता कि कोई हो सकती है। मैं आप लोगों को बता रही हूँ, आपके सामने लाइव एग्जाम्पल हूँ, आप लोगों ने देखा है कि मैं आपको जिस तरीके से पढ़ाती हूँ उससे आप लोगों को बहुत हेल्प हो रही है। तो गाइज वर्ड स्वैप के क्वेश्चन में क्या होता है ना कि हम लोगों की रीडिंग की स्किल अच्छी हो चुकी है अभी तक, हम लोग मॉक्स दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं, न्यूज़पेपर रीड कर रहे हैं, English पर अलग से टाइम दे रहे हैं, तो वर्ड स्वैप ना आपका इतना टफ नहीं आएगा। जो आपका लिखा होगा ना लाइन, उसमें आप वर्ड स्वैप इजीली कर लोगे, क्योंकि हम लोगों के अब थोड़ा सा ना आ चुका है English का स्किल्स, इतना डेवलप हो चुका है कि वर्ड स्वैप आप कर ले जाओ। मीनिंगफुल आपको खुद लगने लगेगा जब आप वर्ड स्वैप करके देखेंगे तो। तो दूसरा काम आपको ये करना है, 5 मार्क्स का आ जाएगा गाइज, नहीं तो 3 टू 4 मार्क्स का तो आएगा ही आएगा, ये कर लेना आप। उसके बाद से आपके थर्ड काम जो रहने वाला है वो रहने वाला है स्पेलिंग एरर्स। स्पेलिंग एरर्स क्यों इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि गाइज आप लोग रीड कर रहे हो, डे बाय डे रीड कर रहे हो, न्यूज़पेपर रीड कर रहे हो, मॉक्स लगा रहे हो, कितने सारे वर्ड्स आपके सामने से, आपके आंखों के सामने से गुजर रहे हैं, तो आपको स्पेलिंग्स पर कहीं ना कहीं अच्छी पकड़ हो चुकी है। स्पेलिंग एरर्स करो, बेझिझक होके करो, उसमें आप 5 में से 5 पूरे आराम से ला सकते हो, राइट। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में से आपके 10 क्वेश्चन आए, आप 6 टू 7 या 7 टू 8 आपके आराम से हो गए, यहाँ से आपके 5 हो गए, वर्ड स्वैप के आपके हो गए। फिलर्स में ये बोलूंगी कि फिलर्स टोटली इस, इस चीज़ पर डिपेंड करता है कि आप लोगों को थोड़ा सा ग्रामर की और थोड़ा सा आपका English पर जो English स्किल वाला स्पीकिंग वाला रहता है, कम्युनिकेशन वाला रहता है, उस पर आपकी अगर कमांड है तो आप फिलर्स भी अच्छे से कर ले जाओगे, क्योंकि ये SBI clerk prelims है, इसको हवा नहीं बनाना है। क्यों? क्योंकि ये आप कर लोगे गाइस, यकीन मानो आप लोग कर लोगे, क्योंकि मॉक दे रहे हो आप लोग, अपने मार्क्स शेयर करते हो, मुझे यकीन है इस चीज़ का कि कर ले जाओगे। तो उसका आपका काम क्या रहेगा, फिलर्स के आपको करने हैं जिसमें आप 90% श्योर हैं। Then last आपसे मैं बात करूं, एरर्स और पैराजम्बल्स बचते हैं। इसमें हमेशा आप लोग देखते होंगे मॉक में भी कि आप लोगों की मिस्टेक होती है। तो एरर्स किसका सही जाएगा? एरर्स उन बच्चों का सही जाएगा जिनकी ग्रामर पे अच्छी पकड़ है। एरर्स पूरा का पूरा रोल प्ले करता है ग्रामर वाला। तो ग्रामर्स में, ग्रामर में अगर आपकी अच्छी पकड़ है तो आप लोग एरर करो। एरर में भी वो करो जैसे पांच आए आपके, जिसपे आपको दो तीन ऐसे होंगे जिसपे आपको श्योरिटी होगी, आपको लग रहा होगा कि हाँ ये होगा। जब आपको लगने लगे कि 90% कि हाँ ये होगा, 95% लगने लगे होगा, आप लोग उसे लगा के आइए, ठीक हो जाता है, क्योंकि आप लोग डे बाय डे पढ़ रहे हैं, डेली पढ़ रहे हैं। दूसरी बात है, मैं आप लोगों को बताती हूँ, सेक्शनल क्विजेज लगाइए, सब लगाइए, एरर्स के हर दिन, हर दूसरे दिन, हर ऑल्टरनेट डेज पर मैं आप लोगों को 20 क्वेश्चंस बोलती हूँ कि लगाइए। तो एरर्स पे I think आप लोगों की इतनी पकड़ है कि आप पांच में से एटलीस्ट तीन तो सही करके आ सकते हो, दो तो सही करके आ सकते हो, ठीक है। तो ये रहा आपका एरर्स का काम। गाइस लास्ट में बचता है आपका पैराजम्बल्स, या उसको हम रीअरेंजमेंट भी बोलते हैं, जो आपके वर्ड्स ना, लाइंस आपको ऊपर नीचे करके दी हुई होती है। इसकी सबसे बेस्ट अप्रोच जो मैं भी यूज़ करती थी, क्योंकि पैराजम्बल्स के गाइज ये होता है कि नहीं चीज़ें समझ में आती हैं, फाइव टू सिक्स आपकी लाइंस होती हैं, उसको आपको रीअरेंज करके सही से लिखना होता है। लेकिन अगर मैं बोलूं कि अगर हमारी रीडिंग स्किल्स अच्छी हो चुकी है, हमारी अंडरस्टैंडिंग पावर अच्छी बिल्ड हो चुकी है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं ना कि जैसे ही हमने पैराजम्बल देखा स्क्रीन पर, हमने पढ़ी जो उसकी लाइंस है, उसमें सबसे पहली लाइन आपको समझ में आ जाएगी, क्योंकि या तो वो स्टोरी बेस्ड होगा तो किसी के नेम से स्टार्ट हो रहा होगा, अगर वो स्कीम बेस्ड होगा तो किसी स्कीम से स्टार्ट हो रहा होगा, अगर वो किसी ऑर्गेनाइजेशन बेस्ड होगा तो ऑर्गेनाइजेशन का पूरा नेम पहले होगा, बाद में उसकी शॉर्ट फॉर्म होगी। I think you are getting my point कि मैं क्या बोलना चाह रही हूँ आप लोगों से, क्योंकि आप लोग मॉक्स लगा रहे हैं। मैं आप लोगों के साथ ten days strategy share already कर रही हूँ, आप लोग मॉक्स लगा रहे हैं, एक दिन में तीन तीन मॉक्स लगा रहे हैं, तो जो मैं बोल रही हूँ उस चीज़ का आप लोगों को आइडिया लग रहा होगा गाइस। तो फर्स्ट आपको पता चल गया और लास्ट भी कहीं ना कहीं पता चल जाता है, क्योंकि उसमें कुछ ऐसे वर्ड्स लिखे होते हैं जिससे हमें समझ में आ जाता है, ठीक है। तो आपका फर्स्ट एंड लास्ट भी कर लिया आपने पैराजम्बल से, तो दो क्वेश्चन यहाँ से कर लिए। जन, जनरली गाइज ये होता है कि फर्स्ट के बाद वाला जो सेकंड वाला होता है ना, वो भी समझ में आ जाता है, उसके बाद जो हमें शफल करने होते हैं वो चीजें हमारी कहीं ना कहीं दिक्कत करती हैं। तो आप मेरे हिसाब से पैराजम्बल में से दो या तीन क्वेश्चन आराम से करके ले जा सकते हो। तो गाइज अगर इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करोगे ना तो आपके कहीं ना कहीं ट्वेंटी प्लस मार्क्स आ जाएंगे, आराम से आ जाएंगे। पेपर इतना टफ नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा आपका टफ नहीं आएगा।
एक चीज और बोलना चाहूंगी, स्टार्ट जब भी करना किसी भी सेक्शन को, किसी भी सेक्शन को ध्यान से सुनो। ये तो मान लो English आपका थोड़ा सा वीक पार्ट है, लेकिन आप किसी भी सेक्शन को स्टार्ट करेंगे तो आपके जो स्टार्टिंग के पाँच मिनट रहते हैं, सात मिनट रहते हैं, वो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, इतने ज़्यादा क्रूशियल होते हैं, क्योंकि आपका माइंड उस समय ना नॉर्मल तरीके से ज़्यादा आपका वर्क कर रहा होता है। और आपको अगर आपने क्वेश्चन करना शुरू किया और वो क्वेश्चन आप सही से नहीं कर पाए, या आपको लगा कि यार ये गलत हो सकता है, ये आपका सही से नहीं हुआ है, तो गाइज उस समय आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल होगा ना वो यहाँ से यहाँ आ जाएगा। वो नहीं करना है। अगर स्टार्टिंग में ही कॉन्फिडेंस लेवल डूब गया तो आपका पेपर कहीं ना कहीं अच्छा नहीं जाने वाला है, पेपर खराब हो जाएगा। लेकिन स्टार्टिंग में आपने वो वाले क्वेश्चन स्टार्ट कर दिए जिस पर आपकी अच्छी कमांड है, तो यही कॉन्फिडेंस लेवल यहां से यहां पहुंचेगा और आप लोगों का पेपर आराम से clear कर लोगे। सारा सारा का सारा जो गेम है ना माइंड का है। अपना माइंड कूल रखना है, एनालिसिस वगैरह ज़्यादा मत देखना। मान लो आपका किसी दिन पर थर्ड या फोर्थ शिफ्ट है, फर्स्ट शिफ्ट का सेकंड शिफ्ट का एनालिसिस मत देखना। सब लोग बोलते हैं देखना, मैं बोलूंगी गाइज मत देखना। मान लीजिए थर्टीन को पेपर है, दस ग्यारह का देख लो, उसके लिए नहीं बोल रही हूँ। सेम डे पे अगर आपका थर्ड या फोर्थ शिफ्ट है, उससे पहले का मत देखना, क्योंकि अब आप कुछ नहीं कर सकते हो। रियलिटी ये है कि अब आप कुछ नहीं कर सकते हो। उस दिन जितना कूल रह सकते हो कूल जाना, ऐसे सोचना कि घर में बैठ के मॉक लगा रहे हैं, फिर देखना पेपर अच्छा हो जाएगा। तो गाइज ये थी English की बात। English में आप लोगों को सब में, वैसे तो सारे सेक्शन में आपको एक्यूरेसी मेंटेन करनी है, बट English में ना हमें पता नहीं चलता है कि जो हम कर रहे हैं वो सही है या गलत है, कहीं ना कहीं ये हो जाता है। तो यही बोलूंगी कि आप लोगों को एक्यूरेसी पे अच्छे से ध्यान देना है। सेकंड मैं बात कर लूं कि आपकी स्क्रीन पर क्या खुलेगा। गाइस जनरली आपका क्वांट आता है English के बाद से, then reasoning रहता है। तो क्वांट की स्ट्रेटेजी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लेती हूँ। क्वांट में आप लोगों को क्या करना है कि सबसे पहले जो आपकी स्क्रीन पर खुल के आएगा, या तो वो मिसलिनियस मिसलिनियस पार्ट हो सकता है, मिसलिनियस मतलब अर्थमेटिक वाले पार्ट, या आपका डीआई हो सकता है, या आपके सिंप्लीफिकेशन नंबर नंबर सीरीज के क्वेश्चन हो सकते हैं। सबसे पहला काम आपका सेम इसमें भी रहेगा क्या, जो आपका जिस पर अच्छी कमांड है, जिस पर अच्छी कमांड है वो पकड़ो। लेकिन मैं तब भी बोलूंगी कि मिसलिनियस मत लेना। हो सकता है आपके चैप्टर्स बहुत अच्छे हों, आपका एज का चैप्टर हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट हो गए, इस पर आपकी हो सकता है अच्छी पकड़ हो, आपके क्वेश्चंस हो जाते हो। लेकिन गाइस अगर मैं, मेरा मानना यह है कि अगर आपकी इस पर अच्छी पकड़ है तो आपकी सिंप्लीफिकेशन पर, नंबर सीरीज पर, क्वाड्रेटिक पर, डीआई पर, कैलकुलेशन पर, सब पे अच्छी पकड़ होगी फिर, ठीक है। तो सबसे पहला क्वेश्चन अगर आपका सिंप्लीफि मिसलिनियस पार्ट का, अर्थमेटिक पार्ट का खुलता है, उसे मत करना, फटाफट से उस क्वेश्चन पे जाना जो आपके लिए फटाफट पांच मिनट में आप आठ से नौ क्वेश्चन कर लो। और गाइज होते हैं, होते हैं ऐसा। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आप ढूंढेंगे simplification, approximation, number series, quadratic, इस टाइप के क्वेश्चन। इसे आप करके एक साइड हटा दो, आपके पास अभी भी ग्यारह से बारह मिनट बचेंगे। आपकी दो डीआई आप मान के ही चलो कि आनी आनी है, कभी कभी तीन भी देखने के लिए मिल जाती है, जो थर्ड देखने के लिए मिलती है वो कैसलेट होती है। तो दो डीआई जो आपकी आएंगी उसके बाद से आपका क्या काम रहेगा, आप उस डीआई पर जाओ, दोनों को फटाफट देखो, आपको देखना है कौन सी ज्यादा ईजी I है, कौन सी आपकी जो फाइव क्वेश्चन है वो हो सकता है दो से तीन मिनट में बन जाए, फिर उसे करो, then second DI करो, उसके बाद आपके पास बचेगा चार से पांच मिनट गाइस। तो उसमें आपको मिसलिनियस में भी वो वाला टॉपिक उठाना है जिस पर आपकी कमांड अच्छी है। ऐसे आप लोग क्वांट करेंगे तो यकीन मानिए आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स आ जाएंगे, आराम से आ जाएंगे, क्योंकि हम लोगों को तरीका नहीं पता होता है पेपर अटेम्प्ट कैसे करना है, आता हमें सब कुछ है। तो गाइज हमें पढ़ाकू नहीं बनना है, हमें स्मार्ट वर्क करना है, हमें स्मार्ट प्ले करना है जिससे हमारा एग्जाम क्रैक हो जाए। एक और बात आप लोगों से यहाँ बोलना चाहूंगी क्या कि जब आप लोग क्या मतलब जब पेपर दे रहे होंगे ना, हमेशा ये याद रखिएगा कि आप लोग जैसा मॉक में करते हो ना वहीं वहां पे आपकी वैसी स्ट्रेटेजी चलती है। तो यही बोलना चाहूंगी कि जो मैं आज आप लोगों को ये स्ट्रेटेजी शेयर कर रही हूँ, आज के आपके जो भी मॉक रहेंगे, कल के आपके जो भी मॉक रहेंगे, परसों के आपके जो भी मॉक्स रहेंगे, उसमें आप सेम स्ट्रेटेजी से काम करने वाले हैं, सेम तरीके से अटेम्प्ट करने वाले हैं, जिस पर आपकी कमांड पहले आप उस पर करो। तो गाइज तीन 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 करके नाइन मॉक्स अभी आपके पास बचे हुए हैं। नाइन आप मॉक अगर इस तरीके से लगाओगे आपका एग्जाम आपके उसी तरीके से होने वाला है और बहुत अच्छा करके आ जाओगे, यकीन मानो। एक्यूरेसी पर ध्यान देना है, कैलकुलेशन स्पीड अच्छी करनी है, क्वांट ऐसे हो जाएगा। बात कर लेती हूँ रीजनिंग की। रीजनिंग में आपका क्या आता है सबसे पहले, या तो पजल्स आ जाएगी या मिसलिनियस पार्ट आ जाएगा। गाइस पजल पर अगर सिटिंग अरेंजमेंट और पजल्स पर अच्छी कमांड है तो आप शुरू कर दीजिएगा उससे, छोटी वाली से, बड़ी वाली नहीं। अगर आपको लग रहा है अनसर्टेन लोग बैठे हुए हैं या आपको पता नहीं है कैसे स्टार्ट करना है, अप्रोच आपको नहीं पता है, बिल्कुल भी मत छूना, बिल्कुल भी मत छूना, क्योंकि दस से पंद्रह नंबर का, पंद्रह मार्क्स का तो आप मान लीजिए कि मिसलिनियस आपका आएगा, जिसमें सिलॉग आ गया, डायरेक्शन बेस्ड क्वेश्चन आ गए, आपका ब्लड रिलेशन आ गया, तो इसको आपको पहले अटेम्प्ट कर लेना है क्योंकि इस पर आपकी कमांड अच्छी है। इसको आप दस मिनट में कर ले जाओगे तो लास्ट के टेन मिनट में आपकी जो तीन से चार पजल्स या सिटिंग अरेंजमेंट कुछ भी बोल लेते हैं, अगर ये आएगा ना तो उसमें से आपके दो भी अगर हो जाएंगे तो आपका अच्छा हो जाएगा। इवन मुझे पता है, मैंने आप लोगों को रीजनिंग ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है Unacademy पर, आप लोगों ने सबने फॉलो किया, सबने देखा, बहुत अच्छा लगा। जिन्होंने अभी भी नहीं देखा है गाइस, अभी भी देखना शुरू कर दो। आरआरबी के लिए आप लोगों के पास बहुत टाइम है और आप लोग कर लेंगे, ठीक है। तो आप लोगों को कैसे करना है वो आप लोगों को मैंने बताया हुआ है ऑलरेडी। मेरा ये मानना है कि आप थर्टी फाइव में से thirty three plus, thirty four plus, even thirty five out of thirty five लेके आ सकते हो ईजिली, ठीक है। प्रैक्टिस के ऊपर बात होती है, इसलिए ये बोलूंगी कि जब आप मॉक्स लगाएंगे तो आप लोगों को इसी तरीके से अटेम्प्ट करना है। पजल में भी आप वो अटेम्प्ट करेंगे, वो वाली पजल जिस पर आपकी कमांड अच्छी है। किसी की सर्कुलर बेस्ड सिटिंग अरेंजमेंट पर कमांड अच्छी है, किसी की बॉक्स पजल पर कमांड अच्छी है, किसी की मंथ वाले बेस्ड पर, अ, कमांड अच्छी है। तो आप लोगों को वही चीज़ें वहां पर देखनी है। आप लोग एक बार देखोगे गाइस, आइडिया लग जाएगा कि हाँ आपको ये करना है, आपको ये नहीं करना है।
तो ये तो थी आपकी स्ट्रेटेजी। इसके लिए मैंने आप लोगों को अलग अलग सब्जेक्ट वाइज स्ट्रेटेजी भी गाइस शेयर कर रखी है, जिसको मैं आप लोगों को दिखाऊं तो ये देखिए आप लोगों को दिख रहा होगा स्क्रीन पर, ये आपकी है English की स्ट्रेटेजी। इसका जो है लिंक मैं आप लोगों को यहाँ पे I card में मिल जाएगा, आप लोग वहाँ पे क्लिक कीजिए, आराम से देखिए, बहुत बेहतरीन तरीके से बताई है। English की स्ट्रेटेजी ये थी, क्वांट की स्ट्रेटेजी ये है गाइज। एक एक चीज़ लिख लिख के मैंने आप लोगों को बताई है कि आप लोगों को ये कैसे करना है, कैसे आप लोगों को समझ में आ जाएगा। और ये आपकी है रीजनिंग की स्ट्रेटेजी, बहुत अच्छे तरीके से समझाई, बच्चों का बहुत अच्छा रिस्पांस मिला। यही लास्ट में बोलना चाहूंगी कि किसी भी क्वेश्चन को लेकर जिद्दी मत बन जाना कि नहीं मुझे ये अटेम्प्ट करना ही है, ये मुझसे हो जाता है। वहाँ आपके पास 60 मिनट्स ही हैं और वही 60 मिनट्स गाइज आपकी लाइफ चेंज कर सकते हैं। यकीन मानो आपका प्रीलिम्स निकल जाएगा, आपका जो कॉन्फिडेंस का लेवल होगा ना वो बहुत हाई होता है उस टाइम पे, फिर आपको लगता है कि हाँ हम अब कुछ भी कर सकते हैं। तो इस स्ट्रेटेजी के साथ जाओ, आपके 85 प्लस मार्क्स आराम से आ जाएंगे। 85 प्लस नहीं भी आए तो गाइज 80 प्लस मार्क्स भी अगर आ जाते हैं ना आपके, तो प्रीलिम्स में इतना मोर देन इनफ है, इससे ज़्यादा आपका कट ऑफ नहीं जाने वाला है। इतना मेरी बात का आप यकीन करके काम तो करो, लास्ट के थ्री डेज पे बहुत बढ़िया से मेहनत कर दो, जो मॉक्स लगाओ वो इसी स्ट्रेटेजी के साथ लगाओ कि इसी तरीके से आपको रियल एग्जाम में करना है। आप देखोगे आपके मार्क्स में सुधार देखने के लिए मिलेगा। ये बात उन बच्चों के लिए ज़्यादा थी कि जिनका बेसिक clear हो चुका है, जिनका नहीं हुआ है मैं उनसे बोलना चाहूँगी कि क्वांट की और रीजनिंग की क्लास मैं फ्री में आप लोगों को दे रही हूँ Unacademy पर। आरआरबी के पेपर सामने है, SBI PO आएगा अभी, ibps po clerk आएगा, आरआरबी पीओ क्लर्क आपके सामने है गाइस, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है। जाइए मेरी क्लास देखिए, तीन से चार मेरी क्लास लाइव होती है। BAC10 code है, ये अनलॉक कोड होता है, इससे आप लोग अनलॉक कर जाएंगे मेरी क्लासेस में भी और किसी भी जो टीचर एजुकेटर पढ़ाते हैं उनकी स्पेशल क्लासेस में। तो इससे आप लोगों को कहीं ना कहीं बहुत बेनिफिट ही मिलने वाला है, हेल्पफुल ही रहने वाले हैं वो videos आप लोगों के लिए। तो देखिएगा आज का ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, प्लीज़ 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 मुझे कमेंट करके बताइएगा, क्योंकि मैंने आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा रिसर्च करके जैसी अपनी मेरी स्ट्रेटेजी रहती थी वो आप लोगों के साथ शेयर की है, जिससे आप लोगों के मार्क्स गाइस बहुत अच्छे आ जाए और आप लोगों का prelims easily clear हो जाए। आप लोगों से यही बोलूंगी कि मेरे एफर्ट्स पसंद आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलना, वरना नोटिफिकेशन आप लोगों के पास नहीं जाएंगे। और वीडियो को जितना हो सके शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching this video guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।